सूर्य और चंद्रमा दोनों प्रकाशक ग्रह हैं। एक तरफ से सूर्य प्रकाशित करेगा कुंडली को, एक तरफ से चंद्रमा। लॉजिक समझिए, अगर चंद्रमा सूर्य से ठीक विपरीत होता है तो चंद्रमा उतना ही ज़्यादा प्रकाशित होता है। जिस तरफ कुंडली में सूर्य है उसके सम्मुख भाग को सूर्य प्रकाशित करेगा और जहां चंद्रमा है कुंडली में उससे सम्मुख भाग को चंद्रमा प्रकाशित करेगा। इस प्रकार से हमारी पूरी कुंडली में एक जगह से सूर्य का प्रकाश फैलेगा, एक जगह से चंद्रमा का प्रकाश फैलेगा। वहीं अगर चंद्रमा सूर्य के साथ चला जाता है तो चंद्रमा अपना प्रकाश खो देता है। यानी कुंडली में अगर हमारे दो प्रकाशक ग्रह हैं तो दोनों अगर प्रकाशित हैं तो उनका महत्व ही अलग है। अगर चंद्रमा अस्त हो गया, चंद्रमा की किरण ढीली पड़ गई, चंद्रमा अस्त हो गया है तो इसे अमावस्या दोष कहेंगे और ऐसे में सिर्फ एक प्रकाशक ग्रह सूर्य ही हमारी कुंडली में काम कर पाता है। चंद्रमा हमारे मन, मस्तिष्क, विचार और खुशी का कारक है। वहीं सूर्य हमारे आत्मविश्वास और हमारी ऊर्जा, साथ ही साथ हमारे शरीर की आरोग्यता का कारक है। तो सूर्य और चंद्रमा की युति हो जाने पर चंद्रमा फीका पड़ जाता है, साथ ही साथ सूर्य अग्नि तत्व है और चंद्रमा जल तत्व है। ऐसे में चंद्रमा पीड़ित भी हो जाता है। सूर्य चंद्रमा की युति का विभिन्न भावों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, हमारे जीवन के गतिविधियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा और किन राशियों और भावों में यह युति हमें ज़्यादा अशुभ प्रभाव दे सकती है। और अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा सूर्य के साथ स्थित होकर के अमावस्या दोष बना रहा तो उसका निदान क्या हो सकता है, आज इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं।
तो आज हम समझने वाले हैं सूर्य और चंद्रमा की युति जन्म कुंडली के प्रत्येक भाव में। इसके साथ ही साथ मैं सर्वप्रथम राशियों के बारे में भी आपको कुछ विवरण दे देता हूं। चूंकि सूर्य एक अग्नि तत्व का ग्रह है तो सूर्य को अग्नि तत्व की राशियों में कंफर्ट होता है। वहीं चंद्रमा एक जल तत्व का ग्रह है तो जल राशियों में, पृथ्वी तत्व की राशियों में उसे कंफर्ट होता है। अग्नि तत्व की राशि में चंद्रमा को कंफर्ट नहीं रहता है सूर्य के साथ युति होने पर। मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि, ये तीन राशियां अग्नि तत्व की राशियां होती हैं, इसका हमें ख्याल रखना है। ये अग्नि तत्व की राशियां होने के नाते इसमें अगर चंद्रमा के साथ युति होती है तो चंद्रमा को परेशानी होती है। वहीं अगर चंद्रमा के साथ सूर्य युति करे वृश्चिक राशि में तो सूर्य नीच राशि में चंद्रमा के साथ युति करता है, चंद्रमा नीच राशि में होता है, जिसके कारण से भी चंद्रमा को परेशानियां आती हैं। प्रथम भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति हो तो क्या प्रभाव होगा, इसका हम विचार कर लेते हैं। अगर जन्म कुंडली के प्रथम भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही है तो यह काल पुरुष की कुंडली का प्रथम भाव होता है।
यहाँ पर कालपुरुष की कुंडली के अनुसार नैसर्गिक रूप से अग्नि तत्व की राशि एक नंबर होती है, तो यहाँ पे सूर्य उच्च का हो जाता है और चंद्रमा चूंकि पहले से ही उच्च के सूर्य के साथ यहाँ पर होगा तो चंद्रमा की शीतलता बिल्कुल ही गायब हो जाएगी। ऐसे में क्या होगा कि आपको मानसिक रूप से कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। उसका कारण क्या है? क्योंकि काल पुरुष की कुंडली के अनुसार चंद्रमा चतुर्थ भाव का स्वामी होता है, जो कि आपको मानसिक रूप से समस्याएं देने में सक्षम है। साथ ही साथ आपको आपकी माता से कभी-कभी मतभेद रह सकता है और इस भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति होने के नाते आपका व्यक्तित्व बड़ा ही आकर्षक होगा, आप लोगों को अपनी तरफ खींच पाएंगे। व्यक्तित्व तो आपका आकर्षक हो जाता है, लेकिन आपकी मानसिक चंचलता भी बढ़ जाती है। यानी अगर लगन में सूर्य चंद्रमा की युति है तो माता से कभी-कभी मतभेद होना, मानसिक चंचलता बढ़ जाना और व्यक्तित्व में आकर्षण होना, ऐसा प्रभाव हमें प्राप्त होता है। अगर द्वितीय भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही हो तो द्वितीय भाव में अगर हम काल पुरुष की कुंडली के अनुसार देखेंगे तो चंद्रमा उच्च का तो पड़ता है, लेकिन चूंकि सूर्य के साथ वह दग्ध हो चुका है, अस्त हो गया है, ऐसे में उच्च होने का कोई भी लाभ नहीं मिल पाता है। किसी भी राशि में द्वितीय भाव में अगर चंद्रमा बैठा हुआ है तो अस्त ग्रह चंद्रमा विकल अवस्था में आता है, यानी आपके धन भाव में अमावस्या दोष बन गया है। सूर्य और चंद्रमा की युति से अमावस्या दोष बनता है। तो अगर यहाँ पे अगर सूर्य चंद्रमा की युति है तो आर्थिक कमजोरी आएगी। अगर आप कर्ज ले लेते हैं तो कर्ज चुकाने में आपको परेशानी आएगी। वहीं आपके जो कुटुंबीजन हैं, आपके भाई जो हैं, पटीदार जो हैं, पड़ोसी जो हैं, उनके साथ में कम्युनिकेशन गैप हो जाता है, बातचीत संवाद में अंतर हो जाता है और आप अपनी बातों को समझा पाने में अक्सर असफल रहते हैं। सूर्य और चंद्रमा की युति द्वितीय भाव में होने के नाते आपकी बातों का लोग वजन नहीं मानते हैं। आप कभी-कभी आक्रामक भाषा भी बोल जाते हैं और कटु रस में भी बात कर जाते हैं, लेकिन लोग आपकी बातों को महत्व नहीं देते हैं। तृतीय भाव में अगर सूर्य और चंद्रमा की युति बन जाए, अमावस्या दोष बन जाए, तो ऐसे में तृतीय भाव में यह दोष मिले जुले परिणाम देता है। कभी-कभी ज्यादातर मामलों में देखा गया है कि अन्य भावों की अपेक्षा यहाँ पर कुछ अच्छा परिणाम भी मिल जाता है। व्यक्ति के अंदर साहस होता है, साहस होगा, लेकिन ऐसा व्यक्ति अपना साहस और बल तभी जान पाता है जब उसे उसका साहस याद दिलाया जाए।
तृतीय भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति से व्यक्ति के अंदर क्षमताएं जो होती हैं व्यक्ति उसे भूल जाता है। जब कोई व्यक्ति उसे समझाता है कि तुम ये कर सकते हो, तुम्हारे अंदर हौसला है, तुम्हारे अंदर जील है, जोश है, तुम कर ले जाओगे, तो व्यक्ति उस कार्य को कर लेता है। यानी हम साधारण रूप से ऐसा मान सकते हैं कि तृतीय भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति हो जाने से व्यक्ति को बार-बार मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है। व्यक्ति मोटिव हो करके, मोटिवेट हो करके अपने कार्यों में सफल हो जाता है। मोटिवेशन मिलने से व्यक्ति के अंदर से डर और निराशा निकल जाती है। ऐसा व्यक्ति घर के बाहर भी जाता है, घर से दूर स्थानों पर भी रहता है। अगर चतुर्थ भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही है तो कैसा प्रभाव मिलेगा, इसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। चतुर्थ भाव में युति होने से अन्य भावों की अपेक्षा यहाँ पर चंद्रमा को कुछ बल मिल जाता है, क्योंकि आप जानते हैं चतुर्थ भाव में काल पुरुष की कुंडली के अनुसार कर्क राशि पड़ती है, जो कि चंद्रमा की स्वयं की ही राशि नहीं है बल्कि जल तत्व की राशि है। तो जल तत्व में पड़ने के कारण यहाँ पर सूर्य का प्रकाश मंदा हो जाएगा और चंद्रमा जल तत्व का ग्रह है, वह कंफर्ट जोन में आ जाता है। तो अन्य भावों की अपेक्षा इस भाव में चंद्रमा को थोड़ा सा बल मिल जाता है, इसलिए सूर्य बहुत शक्तिशाली ना होने के कारण इस भाव में चंद्रमा अच्छे परिणाम कुछ बना ले जाता है। यानी ऐसे व्यक्ति का मन आवश्यकता से थोड़ा कम चंचल रहता है, हालांकि चंचल तो रहेगा लेकिन अन्य भावों की अपेक्षा थोड़ा सा कम चंचल रहेगा। ऐसे लोग अपने प्रियजनों के बीच में रहना पसंद करते हैं, जलीय स्थानों पे रहना चाहते हैं, जहां जल हो, नदी हो, झील हो, ऐसे स्थानों की यात्रा करना पसंद करते हैं। ऐसे लोगों को माता का सहयोग मिलता है और ऐसे लोग अपने माता की सेवा भी करते हैं। जिनका सूर्य और चंद्रमा चतुर्थ भाव में एक साथ होता है, ऐसे लोगों को घर और वाहन का सुख भी मिलता है। थोड़ा विलंब से सही या मानसिक रूप से संतुष्टि वाला ना सही, लेकिन फिर भी घर और फोर व्हीलर वाहन, चार पहिया वाहन का सुख ऐसे व्यक्ति को मिलता है। पंचम भाव में अगर बात करें तो काल पुरुष की कुंडली के अनुसार सिंह राशि में यह योग बनता है। सिंह राशि ये सूर्य की राशि होती है। आपकी कुंडली में कोई भी राशि इस भाव में हो फिर भी यही फलादेश लागू होगा। ऐसे में सूर्य प्रबल हो जाता है और चंद्रमा कमजोर हो जाता है, क्योंकि एक बार फिर से सूर्य अग्नि तत्व में आ जाता है, इसलिए सूर्य बलवान हो जाता है। ऐसे में व्यक्ति को उम्र बढ़ने के साथ साथ बीपी की शिकायत होने की संभावनाएं रहती हैं। व्यक्ति क्योंकि भावनात्मक रूप से कमजोर होता है, भावनात्मक रूप से कमजोर होने के कारण व्यक्ति बीपी का मरीज हो जाएगा। ऐसे व्यक्ति को भाई बहन से संबंधित सुखों में चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। चंद्रमा और सूर्य की युति पंचम भाव में होने से उम्र के साथ साथ पेट भी आगे निकल आता है, इस बात की भी संभावनाएँ बनती हैं। संतान पक्ष में कोई एक संतान बहुत योग्य और अच्छी होती हैं। एक से अधिक संतान होने पर कोई ना कोई एक संतान काफी योग्य और अच्छी होती है। अगर एक ही संतान होगी तो वही संतान योग्य और अच्छी हो जाएगी। छठे भाव में अगर सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही है तो छठे भाव में, आठवें भाव में और साथ ही साथ बारहवें भाव में सूर्य चंद्रमा की युति होने पर चंद्रमा कुछ ज्यादा ही पीड़ित हो जाता है, क्योंकि एक तो चंद्रमा सूर्य के साथ होकर के अस्त हो रहा है, ऊपर से चंद्रमा छह आठ बारह में है। यहाँ पर मैं आपको एक विशेष सूत्र बता देना चाहता हूं। अगर सूर्य के साथ चंद्रमा छठे, आठवें या फिर बारहवें भाव में हो और वह वृश्चिक राशि में हो, यानी आठ नंबर की गिनती में लिखा हो, आठ नंबर की गिनती की गिनती का स्वामी चंद्रमा है, चंद्रमा नीच राशि में होता है इस राशि में, और अगर छह आठ बारह में है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में जब भी कोई सुख का अवसर आता है, खुशी का माहौल आता है, ठीक उसी के बाद कुछ न कुछ दुख वाली अपॉर्चुनिटीज या दुख वाली घटनाएँ जीवन में आ जाती हैं। व्यक्ति को पेशाब से संबंधित परेशानियाँ होती हैं, पाचन से संबंधित होती हैं और समय-समय पर व्यक्ति को मानसिक तकलीफ भी होती है, माता को कष्ट भी होता है। और ऐसे में जब भी व्यक्ति कुछ भी नया काम करे, कुछ भी ऐसा काम करे जिससे उसको या उसके परिवार को खुशी मिल रही है, गाड़ी लेना, जमीन लेना, मकान लेना, शादी विवाह करना, तो उस काम के तुरंत बाद व्यक्ति को चंद्रमा की वस्तुओं का दान कर देना चाहिए या पहले ही कर देना चाहिए, क्योंकि इन तीनों भावों में चंद्रमा बहुत ही बुरा प्रभाव देगा अगर वह आठ नंबर की गिनती पर बैठा हुआ है। तो आमतौर पे छठे भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति होने से व्यक्ति चिंताओं से घिरा रहता है, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियाँ भी आती हैं, गोपनीय शत्रु व्यक्ति को पीड़ित करते रहते हैं। यहाँ पर चंद्रमा के होने से व्यक्ति को भूमि, भवन, वाहन से जुड़ा हुआ लोन या ईएमआई या कर्ज वगैरह रहने का भी योग रहता है। सप्तम भाव में अगर चंद्रमा और सूर्य की युति हो रही है तो यहाँ सप्तम भाव में नैसर्गिक रूप से कालपुरुष की कुंडली के अनुसार सूर्य नीच राशि में हो जाता है और चंद्रमा यहाँ पर थोड़ा सा बल प्राप्त कर लेता है, क्योंकि सूर्य के नीच राशि में होने के नाते चंद्रमा का प्रकाश थोड़ा सा बल बढ़ जाता है। ऐसे में जीवन साथी जो मिलती है व्यक्ति को वह सुंदर रंग रूप वाली मिल सकती है, लेकिन दाम्पत्य जीवन चुनौतियों से भरा होता है। दाम्पत्य जीवन में पति और पत्नी के मन का मेल थोड़ा मुश्किल से ही हो जाता है।
ऐसे लोगों को साझेदारी में यानी पार्टनरशिप में व्यवसाय करने से भी बचना चाहिए। सूर्य और चंद्रमा की युति सप्तम भाव में होने से व्यक्ति को हवाई यात्रा का या लंबी दूरी की यात्रा का भी संयोग बैठता है। जीवन साथी सुंदर रंग रूप का होता है। वहीं अष्टम भाव में अगर सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही है तो यह बहुत ही ज्यादा मानसिक कष्ट देने वाली हो सकती है। व्यक्ति के अंदर अनजाना डर, अनजाना भय, अनजाना जो है इमोशन, किसी न किसी बात को लेकर के चिड़चिड़ापन बना रह सकता है। ऐसे लोग अपनी बातों को छिपा के रखना चाहते हैं, अपनी बातों को दूसरों से व्यक्त नहीं करना चाहते हैं। ऐसे लोग देखने में तो प्रसन्न लगते हैं, लेकिन अंदर से प्रसन्न होते नहीं हैं, हमेशा चिंतातुर रहते हैं। वहीं अगर नवम भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही है तो यह युति अन्य भावों की अपेक्षा थोड़ी अच्छी मानी जा सकती है। लग्न और पंचम ये त्रिकोण है, लगन भी त्रिकोण है, पंचम भाव भी त्रिकोण है। इन दोनों त्रिकोणों की अपेक्षा नवम भाव में यह योग थोड़ा सा लाभप्रद हो सकता है। नवम भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति व्यक्ति को धार्मिक बनाएगी, व्यक्ति धर्म कर्म करने वाला होगा, भगवान का भक्त होगा, शिव की उपासना करने वाला होगा और ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करने की इच्छा रखेगा। ऐसे लोग अक्सर अपने जन्म स्थान से दूर रहना भी पसंद करते हैं। ऐसे लोगों का भाग्य कभी बहुत अच्छा साथ देगा और फिर कभी कुछ दिन के लिए आराम करने बैठ जाता है। तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जिनकी कुंडली में सूर्य और चंद्रमा नवम भाव में है, अगर उनका अच्छा समय चल रहा है तो उस पर इतराएँ नहीं, क्योंकि जल्द ही उनका वह समय भी बीत जाता है और बुरा समय आता है तो जल्द ही बुरा समय भी बीत जाता है। दसम भाव में अगर सूर्य और चंद्रमा की युति बन रही है तो क्या प्रभाव हो सकता है? दसम भाव में सूर्य को बल प्राप्त होता है, यह सभी को पता है। अकेला सूर्य दसम भाव में हो, अकेला ना भी हो, किसी के साथ हो तो भी कुलदीपक योग बनाता है। सूर्य के यहाँ बलवान हो जाने से व्यक्ति पिता का भक्त हो जाता है, लेकिन माता की अवज्ञा की अवो अवहेलना कर सकता है। यहाँ पर चंद्रमा अपनी शक्ति को खो देता है, इसलिए व्यक्ति को प्रतिनिधित्व की क्षमता तो मिलती है, व्यक्ति लीडरशिप क्वालिटी से युक्त हो जाता है, लेकिन उसके स्वभाव में सौम्यता नहीं रहती है, उसका स्वभाव सौम्य नहीं रह जाता है। व्यक्ति के अंदर अग्रेशन या फिर व्यक्ति के अंदर कुछ ज्यादा ही र्यूडनेस ले आती है। यहाँ पर सूर्य और चंद्रमा की युति होने से व्यक्ति कार्य को बड़ी सीरियसली से लेता है, हल्के फुल्के तरीके से या प्रसन्नता के मूड में काम नहीं कर पाता है। वह हमेशा सीरियस होकर के अपने वर्क प्लेस पर अपने कर्मचारियों से, अन्य लोगों से पेश आने का।
प्रयास करता है। यहाँ पर सूर्य और चंद्रमा की युति होने से आपको लाभ कार्य क्षेत्र से संबंधित मिल जाता है। हालांकि मानसिक रूप से आप प्रसन्न नहीं फील कर पाते हैं। घर और गाड़ी का सुख भी आपको अच्छा मिल जाता है। वहीं अगर सूर्य और चंद्रमा की युति एकादश भाव में हो, लाभ भाव में हो, तो क्या फल प्राप्त होता है? यहाँ पर आपको आर्थिक पक्ष से मजबूती मिलती है, धनागमन अच्छा होता है, धन का आगमन अच्छा होता है। बचत होना ना होना अलग कंडीशन है, लेकिन धन आ जाता है। सूर्य चंद्रमा की यहाँ युति होने से जब भी व्यक्ति की किसी मनोकामना की इच्छा की पूर्ति होती है तो व्यक्ति के मन में प्रसन्नता नहीं फैलती है। एक आदमी होता है, उसकी इच्छाएं अभिलाषाएं जब पूरी होती हैं तो मन आनंदित होता है, लेकिन यहाँ पर मनोकामनाओं की पूर्ति होने के बाद भी व्यक्ति आनंदित नहीं होता। यानी ऐसा कह सकते हैं जिनके एकादश भाव में सूर्य और चंद्रमा की युति हो, ऐसा व्यक्ति ना दुख में अधिक दुखी होता है और ना ही सुख में अधिक सुखी होता है। ऐसे व्यक्ति का जीवन में निरंतर हमेशा आमदनी का योग बना रहता है। ऐसे जातक को पुत्र और कन्या दोनों संतानों का सुख मिलता है। हालांकि कन्या संतान से विवाह के बाद उतनी अधिक निकटता नहीं रह जाती है, लेकिन पुत्र संतान से निकटता बनी रहती है। द्वादश भाव में अगर सूर्य और चंद्रमा की युति है तो व्यक्ति धार्मिक स्वभाव का होता है, धर्म कर्म में पैसे खर्चा करता है, लेकिन बात फिर वहीं आ जाती है कि ऐसा व्यक्ति मानसिक रूप से दुखी रहेगा और जीवन में बार-बार सुख के बाद दुख का आभास होता रहेगा। जीवन में कई बार कुछ भयानक, अनिष्टकारी या दुखदायी घटनाएं उसके साथ या उसके परिवार के साथ घटित होने की संभावनाएं बनी रहती हैं। बुरी आदतों में व्यक्ति फंस सकता है और अपनी संगति ऐसे व्यक्ति को सही रखना चाहिए। अब बात कर लेते हैं उपायों की। अगर सूर्य और चंद्रमा की युति कुंडली के किसी भी भाव में बन रही है, खासकर 6, 8, 12 में, और वहां भी 8 नंबर की गिनती पर यानी वृश्चिक राशि पर यह योग बन रहा है, तो हमें विशेष रूप से सतर्क होने की जरूरत होती है। अब हम उपाय अगर आपको बताएं तो ऐसे में आपको सूर्य और चंद्रमा दोनों के मंत्रों का जप करवा करके हवन करवाना चाहिए। विशेष रूप से चंद्रमा के मंत्रों का जाप करवाना आवश्यक है। और अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा अच्छे भाव का स्वामी है, लगन का स्वामी है, चंद्रमा चतुर्थ भाव का स्वामी है, पंचम का, सप्तम का, नवम का, दसम का, एकादश भाव आदि का स्वामी है और 6, 8, 12 भाव में नहीं बैठा है, तो चंद्रमा के लिए आपको मोती स्टोन पहन लेना चाहिए। इससे आपका चंद्रमा मजबूत हो सकता है। आप सोमवार के दिन भगवान शिव की उपासना करें, भगवान शिव का अभिषेक करें और इस प्रकार से आप अपने चंद्रमा को अधिक मजबूती दे सकते हैं।